Hello everyone, welcome to our YouTube channel technical Wasim. आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे SKUAST Jammu class fourth के जो ऑनलाइन फॉर्म है वो फिल कैसे करोगे, यानी Sher Kashmir university of agriculture science and technology Jammu जो क्लास फोर्थ के नॉन टीचिंग पोस्ट्स आई है उनका जो ऑनलाइन फॉर्म है वो फिल कैसे करोगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब आप करते नहीं हो, प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, बहुत मेहनत लगती है। तो सीधा चलते हैं हम वीडियो की ओर। पहले आपको दिखाते हैं एडवर्टाइजमेंट। बात की जाए नेम ऑफ पोस्ट की, इसमें पियोन, ऑर्डरली चौकीदार, लेबोरेटरी अटेंडेंट, लाइब्रेरी अटेंडेंट, माली, गार्डनर एंड इक्विवेलेंट। तो आपके सामने यहाँ पे पे स्केल भी दिख रहा है। उसके बाद बात की जाए यहाँ पे क्वालिफिकेशन की, इसमें जो क्वालिफिकेशन है मिनिमम मैट्रिक रहने वाली है और मैक्सिमम टेन प्लस टू रहने वाली है। तो इसका जो एप्लीकेशन ऑनलाइन डेट स्टार्ट है वो पच्चीस सात से है और लास्ट डेट जो है वो इकतीस आठ दो हज़ार बाईस को रहने वाला है। अब आपको दिखाते हैं कि आप अपना फॉर्म फिल कैसे करोगे। आपको आना होगा अपने मोबाइल फोन के ब्राउजर पे। ब्राउजर पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा SKUAST Jammu. SKUAST Jammu search करने के बाद आपके सामने SKUAST jammu का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, तो आपको ये ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स दी गई है। उसके बाद आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन के नीचे apply online non teaching position एक ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगे, तो आपको अपने इंस्ट्रक्शंस रीड आउट कर देने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे अप्लाई नो का एक ऑप्शन आ रहा है, तो आपको इस पे क्लिक करना है। अप्लाई नो पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन आ रहे हैं वो आपको रीड आउट करने हैं। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना होगा। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई है, तो आपको यहाँ पे अपने इंस्ट्रक्शंस पढ़ लेने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे एंटर करना होगा फर्स्ट नेम, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मिडल नेम और जो आपका नेम रहेगा वो एज पर मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे लास्ट नेम फिल करना है, उसके बाद फादर्स नेम, उसके बाद आपको यहाँ पे मदर्स नेम फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एंटर करनी है अपनी डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा अपना जेंडर। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी फिल करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर, उसके बाद आपको यहाँ पे एक यूजर नेम सेट करना होगा। यहाँ पे आपको दिखाते हैं, फॉर एग्जांपल आप अपना जो यूजर नेम है वो सेट करना चाहते हो, आपका जो नेम होगा वो फर्स्ट कैपिटल लेटर में रखना, जो भी आपका नेम होगा। उसके बाद आपको स्मॉल लेटर्स में रखना होगा। जैसे आप देख सकते हो एग्जाम्पल के लिए आपको यहाँ पे मैंने यूजर नेम शो कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पे एक पासवर्ड एंटर करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड करना होगा।
उसके बाद आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपकी रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगी। रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपके ईमेल आईडी पे आपका यूज़र नेम और पासवर्ड भेज दिया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक टू लॉगिन पे क्लिक करना है। क्लिक टू लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फिल करना होगा अपना यूज़र नेम और यहाँ पे आपको पासवर्ड और आपको लॉगिन कर देना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है अप्लाई नो, तो आपको यहाँ पे अप्लाई नो पे क्लिक करना है। अप्लाई नो पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी जो पोस्ट्स है वो चूज करनी है। यहाँ पे आपको चूज पोस्ट पे क्लिक करना है। चूज पोस्ट पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको लास्ट पे जो ऑप्शन आ रहे हैं पियोन, ऑर्डरली, चौकीदार, लेबोरेटरी अटेंडेंट और लाइब्रेरी अटेंडेंट, और आपको इस वाले पोस्ट में ये सिलेक्ट कर देना है। ये पोस्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना करस्पॉन्डेंस एड्रेस फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पिन कोड फिल करना है। उसके बाद अगर आपका परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे सेम एज एबो पे टिक कर देना है। उसके बाद आपको बोल रहा है domicile of UT of Jammu and Kashmir, तो आपको यहाँ पे यस कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है अपनी कैटेगरी जो भी होगी, RBA, open, SC, ST। उसके बाद आपके पास आइडेंटिटी प्रूफ, आधार, पैन या पासपोर्ट जो भी आपके पास अवेलेबल है, आधार, पैन, पासपोर्ट, तो आपको वो सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फिल करनी है अपनी आईडी नंबर। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि आप इन सर्विस कैंडिडेट है, हैं अगर तो आपको यस पे क्लिक करना है, अगर नहीं हो तो आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बताया गया है कि आपके खिलाफ कोई कोर्ट केस है या और कुछ है, तो आपको यहाँ पे अगर है तो यस, नहीं तो आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको फिर से बताया गया है कि आपके खिलाफ कोई केस या कोई पेनल्टी हुई है, तो आपको यस या नो कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन आ रहा है वेदर आपका जो फैमिली मेंबर्स है वो गवर्नमेंट सर्विस में है, तो आपको यहाँ पे अगर है तो यस कर देना, अगर नहीं है तो आपको नो करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आप डाइवर्सिड हो या विंडोज़ हो, जो भी हो, तो आपको यस या नो कर देना। उसके बाद आपको अगर कैजुअल लेबर्स हो, डेली वेजर्स हो, कॉन्ट्रेक्चुअल वर्कर्स है, तो आप अगर हो तो यस कर देना, अगर नहीं हो तो आपको नो कर देना है। उसके बाद अगर आपका रिलेटिव SKUAST में एम्प्लॉयड है तो आपको यस कर देना, अगर नहीं है तो आपको नो कर देना। नो करने के बाद आपको उसके बाद आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स एंटर करनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी मैट्रिक्स डिटेल एंटर करनी होगी। सबसे पहले आपको अपना बोर्ड सेलेक्ट कर देना है, आपने किस बोर्ड से पास किया है, Jammu and Kashmir state board से या सीबीएसई, जिस बोर्ड से भी आपने पास किया है तो आपको यहाँ पे उस बोर्ड का नेम फिल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पासिंग ईयर टेंथ का फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी परसेंटेज फिल करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है अपना डिवीजन, आपका कौन सा डिवीजन है, उसके बाद आपको यहाँ पे अपने मेन सब्जेक्ट्स एंटर करने होंगे, जो भी आपके मेन सब्जेक्ट्स होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे हायर सेकेंडरी पार्ट टू यानी क्लास ट्वेल्थ की डिटेल्स एंटर करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ट्वेल्थ के जो बोर्ड है वो सिलेक्ट करना है, आपने किस बोर्ड से पास किया है। उसके बाद आपको यहाँ पे ईयर सेलेक्ट करना है। ईयर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी परसेंटेज सेलेक्ट करनी है और ग्रेड आपके पास जो भी अवेलेबल होगा, परसेंटेज या ग्रेड। उसके बाद आपको डिवीजन सेलेक्ट करनी है, आपने कौन सी डिवीजन हासिल की है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने ट्वेल्थ के मेन सब्जेक्ट एंटर करने हैं। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपकी डिटेल्स सेव हो जाएगी। उसके बाद अगर आपका कोई एक्सपीरियंस है आपके पास तो आपको यस कर देना, अगर नहीं है तो आपको नो कर नो करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दी गई है इमेज अपलोड करने के लिए। यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन दी गई है all three photo signature thumb impression are mandatory. आपका जो ओनली जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट यहाँ पे एक्सेप्ट होगा। उसके बाद आपका जो साइज रहने वाला है वो 20 से 50 के बी रहने वाला है फोटो और थंब एक्सप्रेशंस और सिग्नेचर का। और जो सिग्नेचर का साइज है वो 30 के बी तक रहने वाला है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करना है। चूज फाइल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करना है। अपलोड पे क्लिक करने के बाद आपका जो फाइल है वो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड कर देनी है। सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे थंब इंप्रेशन अपलोड कर देना है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके जो फोटो, सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन है वो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे आपकी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो सारी शो हो जाएगी कि आपने क्या फिल किया है। तो आपको यहाँ पे अपनी सारी डिटेल्स चेक करनी है। सारी डिटेल चेक करने के बाद आपको यहाँ पे अगर आपको कोई एडिट करना है तो आपको यहाँ पे एडिट एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। अगर नहीं करना है तो आपको यहाँ पे आई here by declare इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद दिखाएगा are you sure want to submit, तो आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको फिर से वापस आ जाना है डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में आने के बाद आपको यहाँ पे आपकी डिटेल्स फिर से शो हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी फी जो है वो पे करनी होगी। तो आपको यहाँ पे स्टेटस दिखाएगा कंप्लीटेड बट फी जो है वो आपकी पेंडिंग है। उसके बाद आपको यहाँ पे पे फी पे क्लिक करना है। पे फी पे आपकी सारी डिटेल्स शो हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी जो पेमेंट होगी आपको वो पे कर देनी है।
उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पेमेंट ऑप्शन चूज़ करना है। आप net banking, debit card, credit card या यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हो तो पेमेंट करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद आपका जो रिसिप्ट है वो जनरेट हो जाएगा। रिसिप्ट जनरेट होने के बाद आप फ्यूचर रेफरेंस के लिए प्रिंट आउट को अपने पास रख लीजिए। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसे लगी वीडियो? मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले प्लीज़। Thank you.